हेलो गाइज, कोल्डिंग पीने से हमारे सरीर में फायदे तो कुछ नहीं होता किन्तु नुक्सान बहुत होता है चायवा किसी भी कमपनी का हो आज कल छोटे से बड़े कोल्डिंग का सभी सेवन करने लगे हैं कमपनीों के अच्छे अच्छे एडवाइटराजमेंग देखकर लोगों ने अच्छा मान कर कोल्डिंग पीने पर मजबूर होते हैं गर्मी में कोल्डिंग की खफ़त इतने बढ़ जाती है कि लोग पानी या अन्य पदास को छोड़कर कोल्डिंग का ही सेवन करते हैं लोगों के यह नहीं पता रहा था कि कोल्डिंग में कार्बोनेटेड वाटर बहुत जादे मातरा में चीनी हर्मफुल एसीड और आर्टिफिसियल कलर पाया जाते हैं जो कि बाड़ी को ठंडा करते हैं कि पेट में एसीड के मातरा और बाड़ी में सुगर लेवल इतना बढ़ा देते हैं कि ग्लुकोज के मातरा जितना एक दिन में चाहिए वो हमें तुरंत मिल जाता है जो लोगक रोग आजएक मातरा में सेवन करते हैं उनको ये पता नहीं रहता है कि उनकी बॉड़ी में जो चेंजर्ज हो रहा हैं और UK decision ही चलिए जानते हैं कि कोलॉडिंग पीने के बाद हमारी बोडी में कैसी चेंजिंग होती है अगर आप हाफ लीटर कोल्डिंग पीते हैं तो आप 10 चमत चीनी खाते हैं जिससे सरीर में गुलकोज लेवल बहुत ज्यादे बढ़ जाता है 10 चमत चीनी नॉर्मली खाने के बाद घवराट होगी किन्तु कोल्डिंग में फास्पोरिक एसीड मिला दिया जाता है जिससे प्रभाव कम रहता है बोडि इतना गुलकोज बढ़ जाने के कारणि इनसुलीन इतनी ज़ादा मातरा में फ्रोडिवस होती है जिससे हमारा मोटा पाप बढ़ने लगता है कोल्डिंग के 40 मिट बाद ही हमारे आँख की पुतलियां बड़ी होने लगती हैं, हम इनर्जेटिक फील करते हैं और नीद नहीं आता क्योंकि लीवर अधिक मात्रा में इंसुलीन प्रोडूस करता है कोल्डिंग पीने के 50 मिट बाद हमारा दिमाग एक डूपोमिन नामक हर्मोन रिलीज करता है, जिसकी वज़ा से हमें बहुत अच्छा मासूस होता है, जिस प्रकार को अलकोहल और स्टिग्रेट पीने से होता है, और हमें इसकी लत लगने का एहसास होने लगता है एक घंटे के बाद ही कोल्डिंग में मिलाए गए फास्पोरिक एसीड काई चतों में मिलकर ये छोटी एंडरस्टाइन में जाता है, जिससे यूरीन अधिक मातरा में आता है, यूरीन से अच्छे मिनरल्स निकल जाते हैं और खराब मिनरल्स बॉड़ी में ही रह जाते हैं जो बॉड़ी को ठाकान महसूस कराती हैं और हमारे हड़ियों को भी कमजोर करती हैं, हम आपको बता दें कि कोल्डिंग में कोई भी निचुरल चीजें नहीं डाली जाती जो कोल्डिंग बॉटल पर साफ साफ लिखा होता है, कोल्डिंग के साइड इफेक्ट बहुत अजि वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इसे वाटसाप, फेस्बूक, इंस्टा हर जगर सेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग जान पाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें